हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS aggarwal हिंदी वाली बुक के बारे में। चैप्टर है हमारा सरलीकरण और उसका पार्ट देख रहे हैं हम पार्ट नंबर फोर। स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर 46 से स्टार्ट हो रहा है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 46 आपको क्या कह रहा है। क्वेश्चन मार्क दिख रहा है आपको, उसकी वैल्यू निकालनी है, निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 7100 माइनस है क्वेश्चन मार्क, तो उधर चला जाएगा तो प्लस का हो जाएगा 41, ये 125, और वो जो 7225 है वो इधर आकर माइनस का हो जाएगा, और ये इधर क्वेश्चन मार्क आपके हो गया किसका, प्लस का। बस इसे सरल कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। तो मैं देख सकता हूं कितना होगा, ये 7100 है और ये मैं देख सकता हूं 7225। तो इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का 125, ये लीजिए। फिर 41 और 125 का मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, तो 125 का और 40 का कर लेते हैं, कितना हो जाएगा, 125 का इससे करेंगे तो ये 400 और 25 का 4 से करेंगे तो 100, तो ये हो जाएगा कितना 500। तो ये तो 125 का 40 से हो गया, 41 से करना है तो 125 और जोड़ लेते हैं, तो कितना हो जाएगा ये 5125। इसमें से 125 कम करना है तो 5000 ही बचेगा। तो प्रश्न चिन्ह का आंसर आ गया 5000, जो कि हमारा सेकंड वाला ऑप्शन सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 46 के बाद 47 की। क्या कह रहा है 47, देखिए सिंपल सा आपको क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है, निकाल लेते हैं। 39114 upon 246 multiply question mark is equals to 6201। चलिए जो कैंसिल होंगे उनको कैंसिल करके देख लेते हैं। तो कैंसिल करें ऐसे तो क्या ये 9 और 3 ये हो जाएगा, फिर इसके बारे में कहा 6 ये भी हो जाएगा, 6 और 2 8 और ये 9, ठीक है, ये 9 से हो रहा है और ये कितना हुआ 9 और 10 और ये आपके 15 और ये भी 9 से हो रहा है, तो 9 से ही कर लेते हैं इन दोनों को ही। चलिए 9 से करते हैं, तो कितनी बार हो जाएगा 9 से देखें तो 7 बार देखें तिरसठ, 6 बार हो जाएगा आपका कितना चौपन, 54, फिर ये रह जाएगा 6 और ये 2 8, 80 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 8 बार करेंगे तो ये 72, फिर रहेगा 8 तो ये 81 है तो 9 बार हो जाएगा। इधर आ जाते हैं 9 से कर लेते हैं इसको, तो 9 से करेंगे तो ये 9 से 9 चौक 36, 3 रह गया 31, तो 9 3 27, फिर हम देखें तो कितना रह जाएगा आपके पास 4 41, तो फिर हम देख सकते हैं 9 चौक 36, फिर देखेंगे चौपन, तो ये 6 बार हो जाएगा। ठीक है, और भी कैंसिल हो रहा है तो देख लेते हैं फिर से। तो 246 क्या ये पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, वैसे तो डेफिनेटली इसकी वैल्यू ही पूरी आ रही है, तो हम 246 से इसको करें या फिर इसको कर लेते हैं हम।
ये लीजिए चार और चार आठ और ये छः चार चार और ये हो गया आपके सत्रह। चलिए दो से करके देखते हैं, ये दो बार गया, ये एक बार गया, ये सात बार गया और ये तीन बार गया, ये एक दो और ये आपके हो गया तीन। ठीक है, फिर उसको करते हैं यहाँ पर, तो ये हो सकता है कितना, नौ से देखें तो तीन है, नौ अठारह सत्ताईस, सात बार छह का सात से बयालीस। चलिए फिर इसी से कर लेते हैं इसको। क्वेश्चन मार्क निकालना आपको six eight nine multiply one twenty three upon कितना है ये टू वन सेवन। तो कितनी बार ये चला जाएगा, कैलकुलेशन हो जाएगी और आंसर हम निकाल लेंगे। इन चारों में से ऑप्शन हो जाएगा, नहीं तो इनमें से कोई नहीं, जो भी ऑप्शन आएगा वो हम देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 47 के बाद 48 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 48 देखिए। अब जो क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चन वो अलजेब्रा आपके बीजगणित के फॉर्मूलों पर आधारित है। ठीक है, तो जब कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस हो जिसमें नंबर रिपीट हो रहे हो और कोई ना कोई बीजगणित का फॉर्मूला बन रहा हो, तो उसमें हम ए बी मानना स्टार्ट कर लेते हैं, जिससे कि फॉर्मूला कौन सा है ये पता चल जाता है और साथ ही साथ हमें नंबर्स लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, ए बी में लिखकर हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं देखूं 147, इसको हमने मान लिया क्या ए, 143 हमारा हो जाएगा क्या बी, ये ए ही चल रहा है और ये बी है। तो अब नंबर्स को ना देखकर ए बी के फॉर्मेट में क्वेश्चन को देखें तो ऊपर दिख रहा है आपको ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर, नीचे दिख रहा है आपको ए क्यूब और बी क्यूब। तो ऊपर वाला तो कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन नीचे वाला बीजगणित का फॉर्मूला है हमारे पास A cube minus B cube, जो कि होता है आपके A minus B A square plus A B plus B square, ये फॉर्मूला होता है। तो बस नीचे फॉर्मूला लगा लेते हैं, ऊपर वाला कोई फॉर्मूला नहीं बनता बीजगणित में तो उसको यूं का यूं हम लिख लेते हैं, नीचे वाला बन रहा है तो उसे हम फॉर्मूला बनाकर लिख लेते हैं। कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल ये पूरा कैंसिल होता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या बचा हमारे पास, one upon A minus B. अब जैसा कि मैं देख पा रहा हूं सवाल मेरा ए बी में नहीं है, नंबर्स में है, तो आंसर ए बी में नहीं नंबर में आएगा। ए हमें पता है कितना है 147, बी हमें पता है कितना है 143, तो मैं इसको लिख सकता हूं 1 अपॉन 147 माइनस 143। तो 147 माइनस 143 करूंगा तो कितना होगा 4, तो आंसर होगा 1 बाई फोर, जो कि मैं देख सकता हूं मेरा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 के बारे में।
क्या कह रहा है 49, ए किसके बराबर है 11 के, बी किसके बराबर है 9 के। तो ए और बी की वैल्यू पता है आपको, वो वैल्यू निकालनी है। दो तरीके हैं, या तो जहां ए और बी दिख रहा है वहां पर वैल्यू रख दें, फिर कैलकुलेशन करें, आंसर आ जाएगा। नहीं तो दूसरा काम हम फॉर्मूले से कर सकते हैं। ऊपर जो मैं देख रहा हूं, ऊपर जो मैं देख रहा हूं वो फॉर्मूला नहीं है किसी का, लेकिन जो नीचे दिख रहा है वो फॉर्मूला है जो कि हमने अभी अभी अप्लाई किया है। A minus B A square plus A B plus B square, ये फॉर्मूला है A cube minus B cube का जो नीचे लिखा हुआ है। तो ये पूरा तो कैंसिल हो गया, आंसर आ गया one upon A minus B. A कितना है इलेवन, बी कितना है नाइन। तो ए बी की वैल्यू यहां ना रखकर इसको सॉल्व करके जो आया उसमें हमने ए बी की वैल्यू रख ली। तो ग्यारह में से नौ जाएगा, दो बचेगा, तो आंसर आएगा one by two. One by two मतलब फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव जीरो फिफ्टी के बारे में। वही नंबर्स रिपीट हो रहे हैं तो मानते हैं इनको ए बी। ए बी मानने से ये होगा, ए बी सी तक मान सकते हैं क्योंकि जो अलजेब्रा बीजगणित में फॉर्मूले है वो सी तक रहते हैं। ये ए हो गया क्योंकि एक जैसा नंबर है, ये नया नंबर है तो बी हो गया। फिर ये ए है, ये बी है और ये ए बी है। ठीक है, चलिए तो अब नंबर्स को ना देखकर फॉर्मूलेस को देखें तो हम देखें तो ए बी में देखें तो ऊपर है A cube minus B cube, नीचे है A square plus B square plus of A B. तो ऊपर वाला वही फॉर्मूला जो पिछले दो सवालों में लगा है तो लगा लेते हैं। A minus B A square plus A B plus B square. नीचे देखूं तो क्या हो गया, A square plus B square plus A B. Cancel होने के लिए कुछ बिल्कुल है, कैंसिल हो गया, रिजल्ट आ गया ए माइनस बी। और ए हमने क्या माना है फोर फाइव एट और बी हमने क्या माना है टू थर्टी नाइन। तो फोर फिफ्टी एट में से टू थर्टी नाइन हम लेस कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो मैं देख सकता हूं कितना हो जाएगा, टू थर्टी नाइन है तो वन किया फोर्टी, तो ये हो गया हमारे पास कितना इधर सिक्सटी वन, और फिर ये हो जाएगा वन फिफ्टी एट और सिक्सटी वन, तो पीछे नाइन वाला देखें तो ये आ जाएगा वन फिफ्टी एट और सिक्सटी वन, तो टू वन नाइन। सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन के बारे में। क्या कह रहा है फिफ्टी वन देखिए।
106 मल्टीप्लाई 106 माइनस 94 मल्टीप्लाई 94। 106 का 106 से गुणा करके और इसका गुणा करके इसमें से घटा भी सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन कम करनी है तो मैं इसको लिख सकता हूं 106 का स्क्वायर, दो बार है इसलिए, और ये 94 का स्क्वायर। तो ये हमें दिख रहा है A square minus B square. तो अलजेब्रा का फॉर्मूला होता है A square minus B square, जो कि होता है आपके ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो एक बार प्लस करना है, एक बार माइनस करना है, तो एक बार प्लस कर लेते हैं। तो 106 और 94 को मैं ऐड करूंगा तो कितना होगा 200, और एक बार माइनस करना है तो माइनस कर लेते हैं, तो 6 और ये 6 कितना 12, 12 का 2 से कितना 24, और ये डबल जीरो चौबीस सौ हमारा आंसर होगा, जो कि मैं देख सकता हूं पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 52 के बारे में। क्या कह रहा है 52, देखिए इसकी वैल्यू निकालनी है। अगेन वही चीज है, ये ए, ये बी, ये ए, ये बी, ये बी है, ये बी है, ये ए है और ये ए है। बीजगणित में एक फॉर्मूला होता है, ध्यान दीजिएगा, सारे फॉर्मूले याद रखिएगा तभी इस तरह के सवाल आप कर पाओगे। ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर, जो कि होता है आपके two times of A square plus B square. कैसे? ए प्लस बी का होल स्क्वायर इसे खोलेंगे तो A square plus B square plus two A B, इसे खोलेंगे तो A square plus B square minus two A B, तो minus two A B plus two A B add होकर जीरो हो जाएगा। A square plus B square, A square plus B square, तो two times of A square plus B square आएगा, तो टू बाहर ले लेंगे तो अंदर A square plus B square आ जाएगा। ऊपर देखें अब फॉर्मूला लग रहा है बिल्कुल ये जो लिखा हुआ है two times of A square plus B square. नीचे कोई फॉर्मूला नहीं है तो ए बी में लिख लेते हैं A square plus B square. Cancel हो रहा है कुछ? बिल्कुल कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो गया। क्या बचा आपके पास? टू। तो ये दो हमारा आंसर आ गया। अब देखिए ए बी बचा ही नहीं, सारी वैल्यू कैंसिल हो गई, तो कुछ ए बी की वैल्यू लेने की जरूरत ही नहीं है, दो बच रहा है और दो ही हमारा आंसर है, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। बात करते हैं 53 के बारे में। क्या कह रहा है 53? अगेन वैसा ही क्वेश्चन है, तो ए बी मान लेते हैं, ए ये ए ये ए ये बी, नया नंबर है इसलिए बी, ये ए ये ए ये बी ये बी और ये बी। चलिए ऊपर देखें तो A cube plus B cube, और नीचे देखें तो A square minus A B plus B square. A cube plus B cube formula किसका होता है? ए प्लस बी A square minus A B plus B square, ये फॉर्मूला होता है A cube plus B cube का। जैसे A cube minus B cube होता है, वैसे A cube plus B cube भी होता है। नीचे तो A square minus A B plus B square, कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल ये पूरा का पूरा कैंसिल हो गया। क्या बचा, ए प्लस बी। ए क्या है हमारे पास 629, बी क्या हमारे पास 371, तो दोनों को ऐड कर लेते हैं। तो 71 और 29 ये 100 हो गया, ये हो गया आपके 1000, 1000, जो कि हम देख सकते हैं पहला ऑप्शन है और वो ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 54 के बारे में। क्या कह रहा है 54, देखिए ये हो गया हमारा ए, ये बी, ये ए, ये बी और ये ए और ये बी। तो बीजगणित में फॉर्मूला होता है, हमने देखा अभी अभी, हमने देखा ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर देखा था, वैसे ही ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर भी होता है, जो कि होता है टू ए बी। कैसे होता है देखिए, इसको खोलूंगा तो A square plus B square plus two A B, इसको खोलूंगा तो A square plus B square minus two A B. इस माइनस की वजह से वो माइनस टू ए बी जो है वो आपके क्या चाहिए, टू ए बी नहीं सॉरी फोर ए बी होगा। इस माइनस की वजह से जो है अंदर वाला minus two A B plus का हो जाएगा, तो टू ए बी और two A B four A B आ जाएगा, और जो A square plus B square यहाँ प्लस के होंगे वो इस माइनस की वजह से माइनस के हो जाएंगे, तो माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर यहाँ पर प्लस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर से जुड़कर जीरो आ जाएगा, तो और ये पूरा बराबर आ जाएगा फोर ए बी के। तो ऊपर फॉर्मूला यही लग रहा है तो लगा लेते हैं, तो रिजल्ट आ गया ऊपर वाले का फोर ए बी, नीचे ए बी ही है, ए बी से ए बी गया बचा फोर, मतलब फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 55 उसके बारे में। x की वैल्यू है हमारे पास टू वाई प्लस सिक्स और हमें इसके बारे में पूछा है, निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिएगा जो ये है ये खुद भी एक फॉर्मूला नजर आ रहा है आपको, कैसे देखते हैं अभी। क्या ये हमारे पास जो है x माइनस टू वाई का होल क्यूब है क्या, देख लेते हैं है या नहीं। A माइनस बी का होल क्यूब अगर मैं देखूं, a माइनस बी का होल क्यूब होता है हमारे पास a cube minus B cube minus three A B A minus B, ये फॉर्मूला होता है बीजगणित का, ध्यान रखिएगा, फॉर्मूले याद करते रहिएगा जैसे जैसे क्वेश्चन में आ रहे हैं वैसे वैसे। चलिए बात करते हैं, तो हमारे पास क्या इसको खोलने पर ये वैल्यू मिल रही है, देखते हैं। ए क्यूब यहीं से देख रहे हैं, ए हमारा x हो गया और b हमारा टू वाई हो गया, तो ये हो गया A cube minus B cube minus three A B और ब्रैकेट में क्या ए माइनस बी।
ठीक है, चलिए देखते हैं। X cube minus eight y cube, ये अंदर तीन इंटू दो कितना, छह, छह वाई और ये x, तो ये छह एक्स स्क्वायर वाई। फिर अगर x माइनस टू वाई की वैल्यू यहां से मैं देख सकता हूं, देखिएगा ये इधर आ जाएगा अगर, तो ये हो गया x माइनस टू वाई और बराबर में कितना, छह। तो हम ऐसा करते हैं, ये जो x माइनस टू वाई है इसकी वैल्यू ही लिख लेते हैं, जो कि कितनी है, सिक्स है। तो ये लीजिए लिख लेते हैं यहाँ पर, तो ये हो गया थ्री एक्स टू वाई और x माइनस टू वाई की वैल्यू आ गई सिक्स। तो ये x cube minus eight y cube, ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो तीन का दो से छह, छह का छह से कितना, छत्तीस एक्स वाई। तो छत्तीस एक्स वाई तक तो ठीक था, लेकिन एक चीज माइनस दो सौ सोलह और एक्स्ट्रा आ रही है, तो माइनस दो सौ सोलह और एक्स्ट्रा आ रही है, तो हम ऐसा करते हैं जो x माइनस टू वाई का होल क्यूब करने पर हमें यही चीज मिल रही है, तो क्यों ना इसको हम क्या लिख लें, इसको हम लिख लें x माइनस टू वाई का होल क्यूब, और माइनस दो सौ सोलह करना है तो ये लीजिए माइनस दो सौ सोलह कर भी लेते, और x माइनस टू वाई की वैल्यू कितनी है, सिक्स, तो ये लीजिए सिक्स, तो ये सिक्स का whole cube minus two one six, और सिक्स का होल क्यूब होता है कितना, टू हंड्रेड सिक्सटीन, दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह में से दो सौ सोलह जाएगा, जीरो आएगा। इसका मतलब हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 55। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 56, उसकी बात करेंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe digital tyari.